नमस्कार। साथियों, बाल वाटिका या कक्षा एक में पढ़ाने वाले शिक्षकों के लिए मैं एक ऐसी पंजिका या रजिस्टर शेयर करने जा रही हूँ, जिसे बनाने के बाद ना ही शिक्षक डायरी बनाने की आवश्यकता है और ना ही कोई और कार्य योजना बनाने की आवश्यकता है। ये है बाल वाटिका पंजिका या स्कूल रेडीनेस रजिस्टर या फिर शिक्षक डायरी कक्षा एक बाल वाटिका के लिए सत्र 2023-24 की, जिसमें कि बहुत ही सिंपल तरीके से हमने इसको मॉडिफाई किया है, सजाया है। यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रंट पेज पर बाल वाटिका का लोगो लगाया है और अपने विद्यालय का नाम एवं अपना या नोडल शिक्षक का इंट्रोडक्शन इस तरह से दिया है। यहाँ पर अपना फ़ोटो चस्पा किया है। और अब इसके अंदर साथियों, रजिस्टर के अंदर ये सबसे पहला पेज है जिसमें इस तरह से ये फॉर्मेट बना हुआ है। यहाँ पर मैंने भाषा के अंतर्गत बच्चों को सबसे पहले वर्णमाला का ज्ञान कराना है, तो चौवन दिवस यानी चौवन दिन का यहाँ पर पूरा कंटेंट लिख रखा है कि किस तरह से हम अक्षर अ से लेकर और अक्षर ज्ञा तक, ये देख लीजिए, अक्षर ज्ञा तक बच्चों को चौवन दिन में, ये डेज डेज लिखा हुआ है इधर और इधर भी यहाँ पर डेज लिखा हुआ है। तो ये पूरा एक दिन से लेकर और चौवन दिन तक का कंटेंट लिखा हुआ है कि आखिर हमें चौवन दिन में अपने समस्त बच्चों को वर्णमाला का ज्ञान किस तरह से कराना है। जैसे कि पाँच दिवस में पाँच अक्षर और छठवें दिन में हमें उनकी पुनरावृत्ति करानी है। और साथ ही साथ यहाँ पर ये जो डेट का कॉलम बना है, तो यहाँ पर जो कार्य दिवस होगा हमारा, यानी किसी भी शिक्षक का जिस दिन वो विद्यालय में कार्य कर रहे हैं, अनुपस्थित हैं या अवकाश पर हैं, वो डेट यहाँ नहीं मेंशन होगी। यहाँ पर डेट सिर्फ किस दिन आपने किस अक्षर पर, किन अक्षरों पर इन बच्चों पर कार्य किया है, वही डेट यहाँ पर अंकित की जाएगी। तो इसका हमने यूज़ किया है, ये उपयोग में लिया है क्योंकि ये रजिस्टर में बना हुआ था, तो यहाँ पर सोचा क्या करें, तो इस तरह से भाषा के लिए मैंने यहाँ पर ये अंकित कर दिया है। चलिए आगे देखते हैं। ये एक फ्रंट पेज को सजा दिया है कि आखिर हमें अक्षर ज्ञान बच्चों को किस तरह से कराना है। ये ज़रूरी नहीं है कि आप इसको सजाएं, ये ये महत्वपूर्ण नहीं है। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो अगर इसमें पंजिका में कुछ है तो वो यहाँ से आरंभ होता है।
ये देखिए, यहाँ पर एक लोगो चिपका रखा है बच्चों का और ये लिखा हुआ है बाल वाटिका पंजिका, बाल वाटिका कार्य योजना, बाल वाटिका शिक्षक डायरी। ठीक है, तो इसमें ये सबसे पहले शासनादेश है, जियो है, जो कि महानिदेशक महोदय द्वारा प्रेषित किया गया है और यहाँ पर ये सत्र 2023-24 के लिए स्कूल रेडीनेस गतिविधि कैलेंडर, चाहे कार्यक्रम एवं बाल वाटिका में किस तरह से शिक्षण कार्य होना है, उसका शासनादेश चस्पा किया गया है फर्स्ट पेज पर। ये हाईलाइट कर दिया है, यहाँ पानी पड़ने से ये थोड़ा धूमिल हो गया था। आगे देखते हैं, ये फर्स्ट पेज है, फर्स्ट पेज पर शासनादेश चस्पा किया गया है। सेकंड पेज पर समय सारणी, आखिर जो 12 सप्ताह की गतिविधियाँ हैं वो किस समय से आरंभ होनी है और कब तक आरंभ होनी, कब तक चलनी है। तो आप यहाँ पर ये डेट देख सकते हैं, 1 अप्रैल 2023 से यहाँ पर ये मेंशन किया गया है, शासनादेश के साथ ही ये संलग्न किया गया है। आपको ये समस्त पेपर्स चस्पा करने के लिए एक PDF link के माध्यम से प्राप्त हो जाएंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। और आप यहाँ देखिए, 1 अप्रैल 2023 से लेकर 31 अगस्त 2023 तक का ये पूरा आ, सारी प्रक्रिया दी गई है कि कब क्या करना है डेट वाइज। तो आगे देखते हैं, ये तीसरे नंबर पर देखिए चहक कार्यक्रम। चहक कार्यक्रम हमारे विद्यालय में 8 अप्रैल 2023 को कराया गया था, तो उसको यहाँ पर अंकित कर दिया है। और दूसरा चहक कार्यक्रम में आखिर क्या-क्या कराना है, तो ये शासनादेश के साथ 2023-24 के शासनादेश के साथ जो बाल वाटिका स्कूल रेडीनेस के लिए प्रेषित किया गया है महानिदेशक महोदय द्वारा, तो उसमें ये संलग्न है पूरा। तो इसको भी कटिंग करके यहाँ पर चस्पा किए हैं कि आखिर चहक कार्यक्रम में कराना क्या है। ये सारा एक एक पॉइंट लिखा है कि किस तरह से अभिभावकों को मोटिवेट करना है, उनका अभिमुखीकरण करना है, तो ये सारी प्रक्रिया लिखी हुई है। आगे देखिए, अब हमने यहाँ पर चहक कार्यक्रम के बाद ये लिखा हुआ है गतिविधि कैलेंडर, शिक्षक डायरी एवं छात्र उपस्थिति। ठीक है, तो आप ये गतिविधि कैलेंडर भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक के माध्यम से पा सकते हैं। उसको डाउनलोड करा के उसका फोटो कॉपी निकलवा लीजिए, फोटो प्रिंट करा लीजिए और इस तरह से इसको चस्पा करिए। देखिए यहाँ पर शिक्षक डायरी में आप डेट डेट मेंशन करते हो, डायरी बनाते हो, तो यहाँ पर हमने क्या किया है कि जो सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार ये लिखा हुआ है। अगर आप इन दिनों, इन इस सप्ताह में किसी दिवस में अवकाश पर हैं या कोई अवकाश शासनादेश के अकॉर्डिंग या जनपद स्तर से हो जाता है घोषित हो जाता है तो आप उस अवकाश की डेट यहाँ नहीं डालेंगे। यहाँ पर डेट जो मेंशन की जाएगी, मैंने यहाँ पर पेंसिल से डेट मेंशन की है, पेन से नहीं की है, तो आप यहाँ पर वही डेट मेंशन कीजिए जिस डेट में आप विद्यालय में उपस्थित होकर इन गतिविधियों पर कार्य कर रहे हैं। अदरवाइज कोई भी डेट यहाँ पर ऐसी ना मेंशन करें जिस दिन आपने इन गतिविधियों पर कोई कार्य नहीं किया है, अर्थात आप अवकाश पर थे या आपके विद्यालय में अवकाश था। तो इस तरह से यहाँ पर ये डेट मेंशन की है और साथ ही साथ देखिए इस कैलेंडर को आप ऊपर उठाइए और ये पंजिका के नीचे ये देखिए मंडे में ये 10 बच्चे अभी तक नामांकित हुए हैं कक्षा एक में, तो 10 के 10 बच्चे प्रेजेंट हैं हमारे यहाँ अभी तक लगातार 10 बच्चे प्रेजेंट हैं, उपस्थित हैं। यदि कोई बच्चा इसमें अनुपस्थित होता है तो रेड पेन से उसकी एब्सेंट यहाँ पर ए के ए लिख दिया जाएगा और वो एब्सेंट दिखाया जाएगा। यदि बच्चा लगातार अनुपस्थित चल रहा है तो उसकी लगातार यहाँ पर अनुपस्थित अंकित कर दी जाएगी, ताकि आपको प्रगति रिपोर्ट के अकॉर्डिंग यानी कितने बच्चों ने आपके जो टोटल बच्चे हैं उन उसके सापेक्ष कितने बच्चों ने निपुण लक्ष्य हासिल कर लिए हैं और कितने बच्चों ने निपुण लक्ष्य हासिल नहीं किए हैं, तो ये इसकी आप रिपोर्ट जो है वो अपने इस उपस्थित के अकॉर्डिंग, इस पंजिका के अकॉर्डिंग यहाँ से निकाल के देखें देंगे कि आखिर ये बच्चा कम उपस्थित रहा या बिल्कुल नहीं रहा, तो ये यहाँ से देखा जाएगा। और देखिए इसी तरह से जैसे ये फर्स्ट पहला वीक है और इसको यहाँ पर तैयार किए हैं, ऐसे ही नेक्स्ट पेज पर ये दूसरा वीक मेंशन किया है। जब दूसरा सप्ताह हमारा चलेगा तो वहाँ पर भी ये डेट अंकित कर दी जाएगी। आप ऐसे मान के चलिए जैसे 20 तारीख तक बृहस्पतिवार को हमने शिक्षण कार्य किया या ये गतिविधियाँ कराई, लेकिन 21, 22 और 23 यानी शुक्रवार, शनिवार और संडे, संडे तो इसमें मेंशन होगा नहीं, अपनी तरफ से ही नहीं होगा, लेकिन शुक्रवार और शनिवार को भी अवकाश रहा, ईद का अवकाश रहा, तो यहाँ पर ये डेट मेंशन नहीं की जाएगी, बल्कि जब नेक्स्ट सोमवार को यानी कल से अर्थात 24 अप्रैल से हम शिक्षण कार्य कराएंगे तो यहाँ पर शुक्रवार की जगह पर 24 तारीख ही डाली जाएगी, शुक्रवार नहीं 24 तारीख डाली जाएगी और शुक्रवार ये लिखा रहेगा, लेकिन आप यहाँ सोमवार डालेंगे क्योंकि आपका सप्ताह आपके शिक्षण कार्य के अकॉर्डिंग चलना चाहिए, न कि आपके अवकाश भी उसमें इंक्लूड होते जाएं। तभी आप निपुण लक्ष्यों को बच्चों को हासिल कराने में सक्षम होंगे। आपको ये पता रहेगा कि आपने शिक्षण कार्य कितने दिन में कराया है और कितने दिन नहीं कराया है। अवकाश को यहाँ पर इंक्लूड नहीं करना है, तब ही आपका ये गतिविधि कैलेंडर जो है वो शिक्षक डायरी के रूप में अपने आप बन जाएगा और आप यहाँ पर ये दिखा सकते हैं। शिक्षक डायरी का मतलब है शिक्षण कार्य के दिवस, तो आपको अलग से शिक्षक डायरी बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है यदि आप अपने इस गतिविधि कैलेंडर का उपयोग अपनी इस पंजिका में इस तरह से करते हैं। तो साथियों, इस तरह से आप लगातार पूरा अभी तक हमारे विभाग द्वारा हमको आठ सप्ताह का ही गतिविधि कैलेंडर उपलब्ध कराया गया है इस सत्र में, और आठ सप्ताह का हम यहाँ पर चस्पा कर दिए हैं। आठ सप्ताह के बाद हमको क्या निर्देश मिलते हैं, क्या कराना है, उसके बाद हम आपके साथ शेयर करेंगे वीडियो को। और देखिए ये नेक्स्ट पेज यहाँ पर जो ब्लैंक है, तो ये हम आठ सप्ताह की गतिविधि कराने के उपरांत जब बच्चों का आकलन करेंगे, अपने जितने बच्चे नामांकित हैं टोटल बच्चों का आकलन करने के बाद ये पता करेंगे कि आखिर कितने बच्चे जो हैं वो हमारे लक्ष्यों के अकॉर्डिंग चल रहे हैं और कितने बच्चे पिछड़ रहे हैं। जो पिछड़ रहे हैं बच्चे, उन बच्चों का नाम, रोल नंबर यहाँ अंकित करेंगे और फिर उनके उनके लिए उपचारात्मक पंजिका यानी रेमेडियल रजिस्टर यहाँ से हम आरंभ करेंगे। पहले से उनके लिए उपचारात्मक रजिस्टर बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। उपचार तो हम जब देंगे ना, जब हम उनका शिक्षण, उन पर शिक्षण कार्य कर लेंगे। और अभी तो शिक्षण कार्य आरंभ हुआ है, जब हम शिक्षण कार्य कर लेंगे तो जो बच्चे पिछड़ जाएंगे, जिन बच्चों को, जो बच्चे सामान्य बच्चों के साथ नहीं सीख पाएंगे, उन्हीं बच्चों के लिए हम उपचारात्मक रजिस्टर यहाँ से आरंभ कर देंगे। साथियों, आपको एक मात्र यही रजिस्टर, एक पंजिका ऐसी बना लीजिए, इसके अतिरिक्त आपको कुछ भी बनाने की आवश्यकता नहीं है। और जब आपके आकलन, बच्चों के आकलन करने का समय आएगा तो हम हो सकता है कि इसी पंजिका में ही आकलन फॉर्मेट जो है वो अंकित कर दें या इसी में चस्पा कर दें। आपके साथ इसी रजिस्टर को हम आगे भी इसमें आगे जो काम करेंगे तो फिर से इसको शेयर करेंगे आपके साथ। तो साथियों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए। और यदि आप हमारे चैनल के लिए नए हैं तो वीडियो को और यदि आप हमारे चैनल के लिए नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video.